जय श्री राम मित्रों, हर महीने शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी के अगले दिन पूर्णिमा तिथि पड़ती है। इस शुभ तिथि पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु गंगा समेत पवित्र नदियों में आस्था की डुबकी लगाते हैं। साथ ही भगवान विष्णु संग माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं। पूर्णिमा तिथि पर सत्यनारायण की पूजा भी की जाती है। वही साधक पूर्णिमा व्रत भी रखते हैं। धार्मिक मत है कि पूर्णिमा तिथि पर स्नान, ध्यान, पूजा, जप तप और दान पुण्य करने से आय, सुख और सौभाग्य में वृद्धि होती है। साथ ही जीवन में व्याप्त सभी प्रकार के दुख एवं संकट दूर हो जाते हैं। आइए अब जानते हैं भाद्रपद पूर्णिमा की सही डेट, शुभ मुहूर्त और योग के बारे में। भाद्रपद पूर्णिमा का व्रत 17 सितंबर 2024 दिन मंगलवार को रखा जाएगा। इस दिन भाद्रपद पूर्णिमा तिथि सुबह आठ बजकर चौदह मिनट से शुरू होगी और 18 सितंबर 2024 को सुबह चार बजकर चौंतीस मिनट पर इसका समापन होगा। इस तरह पूर्णिमा की तिथि के सूर्योदय की तारीख 17 सितंबर मानी जाएगी। भाद्रपद पूर्णिमा तिथि का आरंभ 17 सितंबर को सुबह आठ बजकर चौदह मिनट से शुरू होगा और भाद्रपद पूर्णिमा तिथि का समापन 18 सितंबर 2024 को सुबह चार बजकर चौंतीस मिनट पर समाप्त होगा। भाद्रपद पूर्णिमा पर भगवान सत्यनारायण का पूजा का जो समय है 17 सितंबर को सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट से दोपहर एक बजकर सैंतीस मिनट तक है। भाद्रपद पूर्णिमा के दिन चंद्रोदय का समय शाम छह बजकर तीन मिनट पर है। भाद्रपद पूर्णिमा पर लक्ष्मी जी की पूजा का समय 17 सितंबर की रात ग्यारह बजकर बावन मिनट से 18 सितंबर को प्रातः बारह बजकर उनतालीस मिनट तक है। भाद्रपद पूर्णिमा पर चांद देखना शुभ माना जाता है। इस दिन चंद्रोदय का समय शाम छह बजकर तीन मिनट पर रहेगा। भाद्रपद पूर्णिमा के दिन भागवत गीता का पाठ करना शुभ फलदायी होता है। वही इस दिन की गई भगवान सत्यनारायण की पूजा भी शुभ मानी जाती है। अगर संभव हो तो इस दिन व्रत करें, नहीं तो विष्णु चालीसा और श्री लक्ष्मी चालीसा का जप करें। कुछ जगहों पर इस दिन चंद्रमा पूजन का भी विधान है। भाद्रपद पूर्णिमा पर गंगा स्नान का भी महत्व है। इस दिन क्रोध, तामसिक भोजन आदि से बचना चाहिए। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसा लगा? अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना। धन्यवाद।